किस्मत चमकने का समय भी बता देती है आपकी भाग्य रेखा जी हाँ, आपके हाथ में वनी भाग्य रेखा कि according ये जाना जा सकता है कि आपका जो भाग्य है, किस्मत है वो कौन से वर्ष में या जीवन के किस पूरबार्द में, उत्रार्द में या फिर बाद में, या जीवन के किस उम्र में आपका भाग्य चमक सकता है, आपकी भाग्य रेखा आपका जीवन समार सकती है, कौन से वर्ष में, इस बारे में हम बात करेंगे, आए डिसकस कर लिते हैं, भाग्य रेखा के समय के बारे में. नमस्कार प्रेदर श्रकों आप समी का मुस्स वेलकम है मैं हूँ एस्ट्रोलोजर सुनी शास्त्री और आप देख रहे हैं जियोतिस से सम्बंद कुछ विशेश और एडिशन जानकारी है दोस्तों हर विर्ति के हाथ पर जो भागय रेखाय होती हैं वो भागय रेखाय अलग अलग प्रकार की होती है भागय रेखा के कई टाइपस हैं कई प्रकार हैं और उन प्रकारों के हिसाब से ही हर विक्ति को भागय रेखाय उसके भागय का समय दर्शाती है उसके भागय का फल देती है और जीवन में जो भी हम कर्म करते हैं उनका फल देती है या फिर हम कैसा भागय अपने पूरबजनमर से लेके आए हैं वो रेखाय दर्शाती है इसलिए जो पालमिस्ट्री है जो हस्त रेखा जोतिश है वो इंडिगेट करती है तो भाग्य रेखा के अकॉर्डिंग किस तरह का फल निकल कर आता है और कब भाग्य रेखा संकेत करती है कि कब ऐसे विक्ति का रेखा के हाथ में बनी रेखां के अकॉर्डिंग कब ऐसे विक बागय रेका का भागय योदे होता है, बागय चमकता है, किसमत चमकती है दोस्तों कई प्रकार हैं बागय रेखा के तो कुछ जो जादतर प्रकार लोगों के हाथों में पाए जाते हैं उनके बारे में मैं बात करूँ का तो पहला पॉइंट है कि ऐसी भागे रेखा जो की मूल से चलती है यानि कि आपको हाथ के अकॉर्डिंग बता देता हूं देखी ये मूल है बागे रेखा बहुत सारे विक्तियों के हाथ में यहां से चलती है यहां से और यहां से चलती हुई और शीदा शनी परबत पर जाती है तो यही इसका सही पॉइंट है कि यहां से यहां से चलती हुई भागे रेखा और शनी परबत पर जाती है तो ऐसी भाग्य रेखा बहुत अच्छी होती है जब ये भाग्य रेखा चाहे हलकी लहरदार भी हो और चाहे सीधी भी हो यदि ऐसी भाग्य रेखा किसी विक्ति के हाथ में है तो ये भागे रेखा फल बताती कि ऐसे विक्ति जनमजाद से ही भागेशाली होते है पैदाईश ही भागेशाली होते है क्योंकि ऐसे विक्ति जनम ऐसे घरों में लेते हैं जहां हर प्रकार से सुख समर्दी और जो भाग्यशाली होने पर जो हमें फल मिलने चाहिए जिनकी expectation हम life में करते हैं कि भाग्यशाली होंगे तो यह यह चीजे हमारे पास होंगी यह इस तरह का रहन सेहन होगा तो वो सारी चीजें ऐसे व्यक्तियों कि जीवन में प्रारंब से ही रहती है और जीवन के अंतक्षोर तक जीवन के अंतर तक वो सारे सामगरी का उपभूग कर पाते हैं यानि कि अच्छा जीवन जीवाते हैं तो ऐसे व्यक्तियों जन्मजात से ही और पूर्ण जीवन तक भाग्यशाली होते हैं दूसरा प्रकार मैं आपको यहां बताऊंगा दोस्तों यदि भाग्य रेखा आदी हतेली पर हो जैसे कि भाग्य रेखा आदी हतेली पर कई लोगों की होती है पूर्ण नहीं जैसे कि मैंने आपको बताया कि भाग्य रेखा यहां से चलती है और जा करके शनी परबत पर जाती है लेकिन ये हुई पूर्ण भागे रेखा लेकिन दोस्तों कई लोगों की भागे रेखा यहां से यह आधा हाथ का जो आधा पॉइंट है यहां तक यहां से यहां से शुरू होती है और यहां तक जाती है यह पार्ट नहीं होता, यहां से सुरू होती है और यहां तक जाती है तो ऐसे व्यक्तियों का जो भाग्योदे हैं दोस्तों, वो 35 वर्ष के बाद, जब उनकी आयू 35 वर्ष के होती है उसके बाद ही वो अपने कार्यों से एक अच्छा भागय का निर्मान और एक अच्छा जीवन जी पाते हैं जो उन्हें लगता है कि इस तरीके से भागय शारी माना जाता है उसके अलावा दोस्तों तीसरा पॉइंट यहां पर है कि भागय रेखा यदि मस्तिक्स रेखा से शुरू होती हो कई लोगों की भागय रेखा है वो यह जो भागय रेखा है वो यह मस्तिक्स रेखा से यहां से शुरू होती है और यहां तक जाती है तो यह मस्तिक्स रेखा से येदी यहां से और यहां तक जाती ही दिखाई देती है केवल और इसके पहले नहीं है तो ऐसी जो रेखा है जो मस्तिक्स से और शनी परवत तक जाती है दोस्तों तो यह चालिश वर्स की आयू ऐसे विक्ति स्त्रीय अपरुश की बताता है जब उसे सब प्रकार के सुख सुगदाएं और एक अच्छा जीवन अच्छा अर्निंग सोर्स जिसे आप कहते हैं कि किस्मत चमकना वो सब उसके जीवन में घटित होता है एक अच्छा किस्मत का निर्वा हड़े रेखा से उपर दिखाई देती है सिर्फ उससे पहरे नहीं होती है कैसे जैसे कि ये भागे रेखा है और ये हड़े रेखा है तो ये भागे रेखा सिर्फ जो है हड़े रेखा के उपर ही यहां पर दिखाई देती है यहां से इस हड़े रेखा के उपर ही सिर्फ य बढ़ापा होता है, 45 या 50 वर्ष के बाद का जो समय उनका होता है, वो उनके लिए सुखदाई होता है, या भाग्योदे होने वाला समय होता है, तब वो समझ सुखद संपदाईं और बढ़ापे में सुख भोकते हैं, या कारवार के माद्दम से, अर्निंग सोर्सिस के माद्दम से, उनको काफी सपोर्ट 50 वर्ष के बाद प्राप्त होता है, दोस्तों, पांस चाव पॉइंट में आपको यहाँ पर बताता हूँ, और वो यह है कि कुछ विक्तियों के हातों में जो रेखा है, वो मस्तिक्स यहाँ पर एंड हो जाती है, इसके उपर नहीं दिखाई देती है, आप समझ पा रहे होंगे जो यहां से ले गरके, और यहां तक, केवल मस्तिक्स रेखा तक ही भागे रेखा होती है, तो ऐसे विक्ति जो है, माना जाता है, जो तिसका संकेत है कि ऐसे विक्ति अपना जीवन जो है वो पोरानिक संपदा से चलाते हैं पोरानिक संपदा यानि कि बैक ग्राउंड में कुछ बैक ग्राउंड की संपदा से जैसे जमी जायदा या माता पिता का दादा का पोरानिक लोगों का जो है इकटा किया हुआ, दन संपदा से ही अपना जीवन चलाते हैं तो ऐसे लोगों को भाग्यशाली भी कह सकते हैं लेकिन ऐसे विक्ति अपनी करमड़ता से अपने जीवन में धनो पार्जन या इजद्मान प्रतिष्ठा कम ही संजो पाते हैं चटोवा पाइंट में आपको यहाँ पर बताऊंगा केवल यदि जीवन रेखा केवल हाथ के मध्य में हाथ के बीचों भीच थोड़ी सी दिखाई दे रही हैं किस प्रकार से? जैसे कि यह भाग्य रेखा पूर्ण है लेकिन भाग्य रेखा सिर्फ यहां से लेकर के और यहां तक घरदे रेखा तक दिखाई दे रही है यहां से लेकर के और सिर्फ यहां तक दिखाई दे रही है केवल इतना पार्ट अगर भाग्य रेखा का दिखाई दे रहा है सिर्फ इतना तो इसका मतलब होता है कि ऐसे व्यक्तियों को जल्दी ही तरक्य मिल जाती है किसी भी मामले में कारोबार के मामले में पैसे के मामले में बिजनस के मामले में लेकिन ऐसे व्यक्ति तरक्की तो मिल जाती है लेकिन वो तरक्की उम्र के 20-25 साल के बाद मिलती है और जाकर के 40-45 वर्स तक ही उसका उपभोग वो कर पाते हैं तो तरक्की या भाग्योदे ऐसा होता है कि जो केवल जीवन के मध्यकाल तक ही 25 वर्स के बाद और 40-45 वर्स तक ही वो अपना धनो पारजन जो भी उन्होंने एकटा किया है या सुख संपदा किया है या विजनस को बड़ा किया है केवल वहीं तक चल पाता है तो बालेकाल और ब्रदवस्ता में वो सारे सुख संपदाएं या भाग्योदे वो उतरा प्रबल नहीं होता है जितरा कि केवल जीवन के मध्यकाल तक ही होता है तो दोस्तों यहाँ पर साथवा पॉइंट में आपको बताऊंगा किसमत चमकने के समय के बारे में और वो यह है कि जीवन रेखा से जब दोस्तों कुछ रेखाएं भाग्य रेखाएं जो शुरू होती है विक्तियों की जीवन रेखा ये कही जाती है दियान से लेखएंगा ये जीवन रेखा है लेकिन ये भाग्य रेखा यहां से ना आ करके बलकि ये भाग्य रेखा यहां से सुरू होती है कि अब कई लोगों के भागे रेखा यहां से सुरू होती है और तब यह उपर की तरफ जाती है यानि जीवन रेखा से सटी भी होती है या चिपक के चलती है या जीवन रेखा से सुरू होकर के चलती है भागे रेखा तो ऐसी भागे रेखाएं दरशाती हैं कि ऐसे वेक्ति अपने जीवन में तब सफल होते हैं जब भी वो मेहनत करना चाहें उनका समय वही है वो अपने बाहूबल पर अपने कारण अपनी मेहनत के कारण ही जीवन में उचाईया पाते हैं या यूँ कह सकते हैं कि किसमत चमकती है ये भाग्योदे होता है तो तब ही होता है जब ऐसे विक्ति अपने अंदर करमठता का भाव लेकर के जब भी मेहनत करेंगे या जितने समय तक कठिन प्रयास करते रहेंगे तब तक उनका भागवदे चलता रहता है और जिस दिन वो अलस कर लेते हैं उस दिन भागया पर डाउन हो जाता है कहने का ताथ पर है कि ऐसे विक्ति पूझी को संजोकर नहीं रख सकते बतलब कि यू नहीं कर सकते कि एक बार कमाया और रख लिया और जीवन बर खाते रहें ऐसा नहीं बलकि उन्हें निरंतर कारियरत रहना पड़ता है और जब जब जितनी ज़्यादा वो जितनी कम मेहनत करेंगे उसके आपड़िंगे ऐसे विक्तियों कुछ सफलता बागयोदे मिलता रहता है दोस्तों आठ वाँ पॉइंट मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ समय और वो यह है कि भागय रेखा कई व्यक्तियों के हाथों में नहीं होती है यहां से जिवन रेखा से चलती हुए कुछ लाइन्स यहां तक होती है एक या दो लाइंस इस प्रकार से तो जो जीवन रेखा से चलती भी और यहां तक हरदे रेखा तक जाती हूं ऐसी दो लाइंस या तीन लाइंस यदि दिखती हों और भागय रेखा ना हो तो ऐसे विक्टी का भागयोते 29 वर्ष के बाद माना जाता है और ऐसे जो पुरुष है एस्त्रिया है उनके जीवन में भाग्यों देखा समय किसमत चमकने के समय ये 29 वर्ष के बाद ही देखा गया है और ऐसे विक्ति जिनके हाथ में सिर्व ये क्रॉस लाइन्स हैं लंबी भाग्य रेखा शनी प्रवत को जाती हुए नहीं है कि एवल क्रॉस लाइन्स हैं एक दो यती तो ऐसे विक्ति अपने जीवन में जो काम करते हैं उसके मामले में उन्हें भाग्योदे भी होता है नेम अथा धन संपत्ति को भी यूं कह सकते हैं कि अपने जीवन में अचानक से विक्ति 29 वर्ष के बाद अच्छी प्रयास के कारण एक कोरोड़ोपति धनवान और वैभवशाली वक्ति वाद थे तो दोस्तों ये थे सारे पॉइंट्स किस्मत चमकने का समय भी बता देती है भागे रेखा इस पर तो अधिक जानकारी के लिए कुंडी अनालेसिस प्रडिक्शन आदि के लिए आप हमारे इन नमबर्स पर कॉल करके अपॉइंट बुक कर सकते हैं अपने लिए अपॉइंट इस वीडियो को अधर प्लेसिस बे भी शेर जरूर कीजेगा सो रादे रादे जैसे किश्ना